नौर्थ कैश्मीर में पिछले एक हफते में दो एंटी टैर्रिस ऑपरेशन्स किये गए और इन दोनों ऑपरेशन्स में पांच अतंकवादियों को मार्ग रहा गया है 24 दिसम्बर को वनिगाम गाओं में जो के क्रिरी पटन के लाके में पड़ता है वहां एंटी टैर्रिस्ट ऑपरेशन्स में दो टैर्रिस्ट को मार गिराया गया था जिसमें एक टैर्रिस्ट पाकिस्तान का रहने वाला था अबराद 2018 से एक्टिव था और उसके साथ दूसरा लोकल टैर्रिस्ट आमीर सिराज था सपोर का रहने वाला जो जून 2020 से एक्टिव था कल शाम को नैशनल हाईवे के बिलकुल पास नूरा हॉस्पिटल के ऑपोजिट हमडी एरिया में स्पैसिफिक इंपुट मिली थी के वहाँ पे कुछ टैर्रिस्ट ने पना ली है उसके बाद आर्मी जेकेपी और सी आर्पी अफ दौरा जॉइंट ऑपरेशन लॉंच किया गया जो पूरी रात चला और आज साड़े ग्यारां बजे जब ऑपरेशन खत्म हुआ तो उसमें तीन टैर्रिस्ट जो हैं उनको मार गिराया गया गौर तलब बात यह है कि इस इलाके में जो पारिमपूरा का नारबल का और बमीना का इलाका है यहां पर कंटिनूसरी इंपूट्स आ रही थी कि टैर्रिस्ट किसी बड़ी टैर्रिस्ट एक्टिविटी को अंजाम देने वाले हैं और सभी इंडिजन्सी और सिर्योरी फोस इंडेलियन्स को बिल्ट आप कर रही थी और कल जब खबर आई तो उस बिल्डिन्ग को कॉडं किया गया क्यूट्ट करने के बाद में तेर्रिस्ट को स्रेंडर करने की अपील की गैं काफी देर अपील करने के बाद एक पार्ष्द से बाहर निकलने की कोषिश्च में की लेकिन जैसे ही वो बाहर आने लगा जो अंदर उसके बागी साथी थे उन्होंने फायर खोल दिया और गर्नेट्स स्क्रोडी फोर्स की तरह तरफ उन्होंने फिके और उसको उन्होंने वापस अंदर बुला लिया रात होने के बाद ओपरेशन को हमने सिस्पेंड किया कोडं जो था उसको टाइटन करके इंटैक्ट रखा और रात भर और सुबह फर्स टाइड पर हमने फिर स्रेंडर पील की लेकिन जब भी हमने स्रेंडर के लिए अपील की अन्धर से या तो ने उसका जवाब फारिंग से दिया या लगा था गर्नेट फैंके तो इससे जाहिर होता है कि वह सुरंडर करने वाले ताक में नहीं थे और जो गोला बारू दोने पूरी रात यूज किया स्कूरी फोसे अगेंस्ट वह इस बात को दरसाता है कि वाकई में नैशनल हाईवे क के पास वो किसी बड़ी कारवाई को अंजाम देना चाहते थे और उसके बाद जाप दोनों तरफ से गोला बारी हुई और इस कारवाई में तीनों का तीन मारेगा पाकिस्तान की तरफ से जो भी उनके हैं लगातार कश्मीर घाटी में अतंग फलाने की कोशिकों में कोई कमी नहीं है कि उन्होंने अगर आपको याद हो रेकसर exploratory कोशिच की थी डीजी के दुरान कोशिच की है लेकिन क्योंकि security grid हमारा और security agencies में जो तालमेल हो इतना इतना मजबूत है कि किसी रादेमन को हमने सफल होने नहीं दिया कि अभी जो आने वाले समय में 26 जनर्री का देना वह भी महतरपूर्ण है ऐसे जो भी देन होते हैं उस पर उनकी मन्शा रहती है कि किसी ना किसी तरह का जो बड़ा आतंकी हमला उसको अंजाम दिया जाए लेकिन मैं आपको अश्वासन दिलाना चाहता हूं कि सारी security जो हमारा जाकर खोल दिया गया है और जो नॉर्मल इस पर गुलमग और बारा मुला की तरफ जो ट्रैफिक है वो दुबारा भी शुरू हो जाएगा